पूरी दुनिया जिस डॉलर को झुककर सलाम करती है, आज के दौर में इस डॉलर के कॉलर को पकड़कर भारत रूस ने उसके रुतबे को घटा दिया है। ज़्यादा मुखर तरीके से कहें तो डॉलर की हैसियत घटने लगी है और इसे डॉलर अमेरिका के बुरे दिनों की शुरुआत के तौर पर देखा जा रहा है। रूस भारत के तेल कारोबार ने डॉलर को पटकना शुरू किया और इसे बड़े बड़े एक्सपर्ट घातक मान रहे हैं। समाचार एजेंसी रॉयटर्स ने इसे लेकर एक रिपोर्ट पब्लिश की है, जो डॉलर के लिए खासी चेतावनी है।
Pakistan भारत से इतना डरता है कि वो भारत के सामने बैठना तक नहीं चाहता, लेकिन घूम घूम कर ये कहता ज़रूर है कि भारत हमसे बात नहीं करता। अब देखिए ना, जब भारत ने एससीओ की बैठक के लिए बिलावल को न्योता दिया तो Pakistan में पहले तो हलचल मच गई। सब कहने लगे कि जो Pakistan कह रहा था भारत उससे बात तक नहीं करता, उसी भारत ने Pakistan को निमंत्रण भेज डाला।
रूस पर अमेरिका के नेतृत्व वाले अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों ने अंतर्राष्ट्रीय तेल व्यापार में डॉलर के दशकों पुराने प्रभुत्व को कम करना शुरू कर दिया।
आप सब पिछले कई महीनों से खबरें सुन रहे होंगे कि भारत जो है वो रुपी रूबल में रशिया के साथ ट्रेड कर रहा है, कहीं रुपए में किसी और देश के साथ में ट्रेड कर रहा है। अनेकों देशों के साथ में रुपए के अंदर, भारतीय रुपये के अंदर डील होने की बातें सामने आती रहीं कई महीनों से, पिछले तकरीबन छः सात आठ महीनों से तो प्रमुख तौर पर अभी खबरें सुन रहे होंगे। अब वो जो ये पूरा पूरा छः आठ महीनों से ज़मीन पे काम हो रहा है, उसके पीछे बहुत लंबी अरसे से प्लानिंग चल रही है। अब उन सब चीज़ों का असर थोड़ा बहुत ही सही कम से कम दिखने लगा। यही वो असर का नतीजा है। भारतीय रुपया भी हमको धीरे धीरे मजबूत होता हुआ नजर आ रहा है ना, आने वाले टाइम पे ये बहुत मजबूत होता हुआ नजर आएगा। और जो डॉलर की उड़ान है जो पूरी दुनिया में तेजी से उड़ रहा है, Pakistan में देखो कितना एक साल में तकरीबन सौ रुपये महंगा हो गया डॉलर, उसी हिसाब से भारत में महंगा नहीं होगा बल्कि संभवतः नीचे भी जा सकता है। यही कमाल है इन सब भारतीय रुपये में डील्स का।
भारत का तेल व्यापार प्रतिबंधों की उथल पुथल और यूक्रेन युद्ध के जवाब में अन्य मुद्राओं में बदलाव का अब तक का सबसे मजबूत सबूत प्रदान करता है, जो स्थायी साबित हो रहा है। भारत दुनिया के टॉप तीन तेल के आयातकों में है और पिछले साल फरवरी में यूक्रेन पर आक्रमण शुरू होने के बाद रूस इसका प्रमुख आपूर्तिकर्ता बन गया है।
बता दें, Pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की ओर से बार-बार बातचीत से गुहार लगाने के बाद भारत ने एससीओ समिट की बैठक में भाग लेने के लिए पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो को निमंत्रण भेजा था।
अर्थव्यवस्थाओं के समूह यूरोपीय संघ और ऑस्ट्रेलिया ने बीते साल के अंत में पश्चिमी सेवाओं और शिपिंग को रूसी तेल के व्यापार से रोकने के लिए मूल्य सीमा पर सहमति व्यक्त की, जिससे रूस की कमाई पर असर डाला जा सके। लेकिन आश्चर्य की बात है कि भारत और रूस का ये तेल कारोबार उस तय कीमत से भी कम कीमत पर हो रहा है।
हालांकि अभी तक किसी भी संगठन ने इस हमले की जिम्मेदारी नहीं ली। अफगानिस्तान में तालिबान ने अगस्त 2021 में कब्जा कर लिया था। इसके बाद से अफगानिस्तान में इस्लामिक स्टेट खुरासान लगातार आतंकी हमलों को अंजाम दे रहा। खुरासान तालिबान के सुरक्षा बलों और शिया अल्पसंख्यकों को लगातार निशाना बना रहा। अब
रूस पर अमेरिका के नेतृत्व वाले अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों ने अंतर्राष्ट्रीय तेल व्यापार में डॉलर के दशकों पुराने प्रभुत्व को कम करना शुरू कर दिया, क्योंकि भारत के साथ अधिकांश सौदे समुद्री कच्चे तेल के लिए रूस के साथ दूसरी करेंसी में होना शुरू हो गया है और इसका पूरा भुगतान जो है वो गैर डॉलर में हो रहा है, जिससे डॉलर के रुतबे पर संकट आ खड़ा हुआ है। इतना ही नहीं, दोनों देशों के मजबूत होते संबंध के बीच भारत और रूस अब एक दूसरे के बैंकिंग सिस्टम को जोड़ने वाली प्रणाली पर काम कर रहे हैं। भारत के स्टेट बैंक ने विदेशी मुद्रा का खाता रूस में खोला है। इसी तरह से रूसी बैंकों ने भारत में किया है। आईएमएफ की डिप्टी डायरेक्टर ने भी बीते दिनों चेतावनी दी थी कि रूस पर प्रतिबंध लगाए जाने से डॉलर का दबदबा कमजोर होगा।
लेकिन नई दिल्ली में हो रहे न्यायाधीशों की बैठक में पाकिस्तान ने आने से मना कर दिया। पाकिस्तान एकमात्र ऐसा देश है जो भारत में हो रहे एससीओ मुख्य न्यायाधीश की बैठक में शामिल नहीं होगा, यानी भाग नहीं लेगा। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज जहरा बलूच ने बयान जारी कर दिया। अफगानिस्तान के सत्ताधारी तालिबान ने हाल ही में इस्लामिक स्टेट खुरासान प्रांत पर बड़ा एक्शन लिया था। तालिबान ने आईएसकेपी के मिनिस्टर ऑफ वॉर और मिलिट्री चीफ कारी फतेह को ढेर कर दिया था। कारी फतेह को यूएनएससी मॉनिटरिंग टीम ने मई 2022 में आईएसकेपी के सैन्य प्रमुख के तौर पर सूचीबद्ध किया था और कहा, आइए भारत। लेकिन अब एक बार फिर से पाकिस्तान ने मीटिंग करने से मना कर दिया। मना तो किया ही किया, इसके साथ ही वो अमेरिका में घूम घूम कर फिर से कह रहा कि भारत क्यों नहीं बात करता हमसे। और फिर क्या था, अमेरिका ने पाकिस्तान का धागा ही खोल डाला।
पांच दिसंबर को युद्ध के विरोध में एक गठबंधन द्वारा रूस पर तेल की कीमत की सीमा तय करने के बाद भारतीय ग्राहकों ने अधिकांश रूसी तेल के लिए गैर डॉलर मुद्राओं में भुगतान किया, जिसमें संयुक्त अरब अमीरात की करेंसी दिरहम और हाल ही में रूसी रूबल में कारोबार हुआ। कई तेल व्यापार और बैंकिंग सूत्रों ने कहा कि बीते तीन महीनों में लेन देन कई सौ मिलियन डॉलर के बराबर हुआ है और छोटे-छोटे ट्रेडिंग ब्लॉक बन जाएंगे। ये देश अपनी मुद्रा में व्यापार को बढ़ावा देंगे। और आज के दौर में देखा जाए तो ये चेतावनी सच साबित होती हुई दिखाई पड़ रही है और डॉलर के रुतबे पर अब संकट मंडराने लगा है।
अली ने अमेरिकी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता नेड प्राइस से सवाल पूछ लिया कि पाकिस्तान ने कई बार भारत के साथ शांति वार्ता करने की पेशकश की है, लेकिन भारत सरकार इससे बचने की कोशिश करती है। इसलिए जब आप भारतीय अधिकारियों के साथ बातचीत करते हैं तो ये क्या कारण बताते हैं? भारत लंबित मुद्दों पर पाकिस्तान से क्यों नहीं बात करना चाहता? लेकिन अंततः ये निर्णय भारत और पाकिस्तान को खुद लेने होंगे, क्योंकि ये फैसले देश खुद लेते हैं। अमेरिका ये फैसला नहीं कर सकता कि भारत और पाकिस्तान एक दूसरे से किस तरह से बातचीत करें। और कह दिया कि भारत उसका वैश्विक रणनीतिक साझेदार है। हालांकि अमेरिका ने साफ कर दिया कि ये फैसला दोनों पड़ोसी देशों को खुद लेना है। अब अमेरिका की ओर से यह बयान ऐसे वक्त पर सामने आया है जब पाकिस्तान ने भारत में हो रही शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के मुख्य न्यायाधीशों की बैठक में आने से इनकार कर दिया। इसमें तालिबानी गवर्नर समेत तीन लोगों की मौत हो गई। शरीफ शहर में गवर्नर के दफ्तर में बम ब्लास्ट हुआ। इसमें गवर्नर दाऊद मुजमल और दो अन्य लोगों की मौत हो गई। ये बैठक दो दिन तक नई दिल्ली में चलेगी।
तो वहीं Pakistani news channel A R Y news के पत्रकार जहां जैब अली शायद ये भूल गए कि भारत ने Pakistan को निमंत्रण भेजा था और Pakistan ने आने से मना कर दिया है।
5 दिसंबर को युद्ध के विरोध में एक गठबंधन द्वारा रूस पर तेल की कीमत की सीमा तय करने के बाद भारतीय ग्राहकों ने अधिकांश रूसी तेल के लिए गैर डॉलर मुद्राओं में भुगतान किया, जिसमें संयुक्त अरब अमीरात की करेंसी दरहम और हाल ही में रूसी रूबल में कारोबार हुआ। कई तेल व्यापार और बैंकिंग सूत्रों ने कहा कि बीते 3 महीनों में लेन देन कई सौ मिलियन डॉलर के बराबर हुआ है।
कि न्यायाधीशों की निर्धारित बैठक की तारीखों पर अपनी प्रतिबद्धताओं के कारण Pakistan के मुख्य न्यायाधीश न्यायाधीशों की एससीओ बैठक में भाग नहीं ले पाएंगे। खैर, America ने जिस तरह Pakistan के पत्रकार की बैंड बजाई, उसके बाद Pakistan की मीडिया को समझ में आ गया होगा कि किसी भी बड़े मंच पर अगर कोई भी पाकिस्तानी भारत के खिलाफ बोलेगा तो जवाब बिल्कुल ऐसा ही मिलेगा। इसका जवाब देते हुए नेड प्राइस ने साफ कहा, मैं उस मैसेज पर बात करूंगा जो हमने भारत और Pakistan दोनों को भेजा है। भारत और Pakistan के बीच चले आ रहे पुराने विवादों को हल करने के लिए हम कूटनीति का समर्थन करते हैं। अफगानिस्तान के लोगों की जिंदगी तबाह करने के पीछे किसी का सबसे बड़ा हाथ है तो वो मुल्क है Pakistan, क्योंकि Pakistan ने इतने आतंकियों को पाला कि वो आज हमले पर हमले किए जा रहे हैं। और एक बार फिर से अफगानिस्तान के मजार शरीफ शहर में बम धमाका हो गया।
जो रुपया है, भारतीय रुपया, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ाने के लिए उसे डॉलर को नीचे खींच के लाने के लिए, जहाँ पे हम देखते हैं एक पड़ोसी देश जैसे देश है Pakistan जैसा, जहाँ पर एक साल पीछे हम चले जाएं तो पिछले साल मार्च के महीने में डॉलर हुआ करता था कितना, 160, 170। अब टोटल वहां पर आप समझ लो कि 260 के आसपास कभी ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, बीच में 270 तक भी टच किया है वहां पे। तो इतना ज़्यादा वहां पर जो है वो समस्या चल रही है, इतना ज़्यादा डॉलर बढ़ गया, इतना ज़्यादा डॉलर मजबूत हो गया, रुपया कमज़ोर हो गया। भारत में अगर हम भारत की बात करें तो भारत एक तो दूसरे देशों के साथ में, चाहे रशिया की बात हो चाहे यूएई की बात हो, कई देशों की बात है, कहीं रुपी रूबल में ट्रेड हो रहा है, कहीं कहीं जगह पे हो रहा है, डॉलर को किनारे लगा दिया गया है। ये जो डॉलर को किनारे लगाया गया इसके दो फायदे हैं। पहली बात तो हमारा जो विदेशी मुद्रा भंडार का डॉलर है वो खर्च नहीं होता है, वो डॉलर बच जाता है। और दूसरी बात है, इसमें रुपए प्रमोट हो रहा है, इसमें जो भारतीय रुपया है वो प्रमोट हो रहा है। अभी आपने देखा जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई, इसमें यूपीआई का इतना ज़बरदस्त रोल, इतना ज़बरदस्त प्रभावित हुए इसमें दुनिया भर के डेलीगेट्स यूपीआई से कि वहाँ बैठे बैठे यूपीआई से उन्होंने बहुत उनको फ़ायदे हुए। इतना हमारी ये करेंसी ये वो दुनियादारी करने से बहुत उनको फ़ायदा मिला, सिर्फ उसे बैठे बैठे यूपीआई से। ऐसे कई सारे कारण हैं।
तकरीबन 20 से ज़्यादा देशों के साथ में तो हमारी डील्स हो गए, हमारे साथ में अलग अलग संधियां हो गई हैं कि बड़ी जितने भी सौदे होंगे, बड़े जितने भी हमारे साथ में सब बयानबाजी होगी, सब कुछ डीलबाजी होगी, सब का सब रुपए में होगा, रुपए में और उनकी करेंसी में, रुपए दिरहम कहीं पे हो रहा है, कहीं पे रुपए रूबल चल रहा है, सब जगह पे ऐसा ऐसा जो है वो सिस्टम चल रहा है। अब स्वाभाविक सी बात है, America के साथ में आप कोई डील करो, डॉलर में करो, समझ में आता है। अमेरिकन ब्लॉक के किसी देश के साथ में आप डील करो, डॉलर में करो, समझ में आता है। जहां का America का कोई लेना देना नहीं, उस देश के साथ में आप डील कर रहे हो तो बीच में डॉलर क्यों आके झक मार रहा है? स्वाभाविक सी बात है। क्या इन दोनों देशों की करेंसी में कोई दम नहीं है? जैसे अभी हमने देखा रशिया के लिए, रशिया पे कितने सैंक्शंस लगे, रशिया पे कितना कुछ रहा, उसके बाद से पूरी दुनिया भी देख रही है कि गुरु America का जो डॉलर है ये कभी भी छिन सकता है। इसके लिए दुनिया नया ऑल्टरनेटिव तलाश रही, एक गैप बन गया। उस गैप में फिट होने के लिए भारतीय रुपया बहुत तेजी से काम कर रहा है।